जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम Indian army soldier general duty का Original Question Paper discuss करेंगे। कोयम्बटूर सेंटर का Original Question Paper आपका रहेगा, जिसमें पूरे 50 प्रश्न आज हम डिस्कस करेंगे। आपके लिए जो आज टारगेट रहेगा 40 क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहेगा। इसमें आपको हाई लेवल के क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। सभी क्वेश्चन आपके टाइप करे हुए हैं, तो ध्यान से आपको सभी क्वेश्चन को देखना है और सभी स्टूडेंट को जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना है, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना है। पहला सेशन स्टार्ट करते हैं। सेक्शन ए से आपका जनरल साइंस, जनरल नॉलेज के 15 क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे और ये वीडियो जो है आर्मी के सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, राजा अशोक ने अंतिम युद्ध कौन सा किया था? Which was the last battle of King Ashoka? Option आपके सामने है, सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, कलिंग का युद्ध था। बैटल ऑफ कलिंग जो थी ये राजा अशोक की अंतिम युद्ध था। क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने है, विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? Which is the deepest ocean in the world? Right answer रहेगा ऑप्शन नंबर सी, प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशन जो है आपका ये सबसे गहरा महासागर है। क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने है, बस्तर भारत के किस राज्य में स्थित है? Bastar is located in which state of India? यह क्वेश्चन आपका पिछले साल 2019 में और 2020 में, ठीक है, दोनों साल ये पूछा जा चुका है। तो बस्तर जो है कौन से राज्य में स्थित है? ये आपका कौन से राज्य में है? छत्तीसगढ़ का एक जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किस नदी को तिब्बत में सिंगी घम्पम के नाम से जाना जाता है? सिंगी घम्पम के नाम से जाना जाता है तिब्बत में। ऑप्शन आपके सामने है, किस नदी को तिब्बत में सिंगी घम्पम के नाम से जाना जाता है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, सिंधु नदी को तिब्बत में सिंगी घम्पम के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 है, इंदिरा गांधी गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? Indira Gandhi gold cup is associated with which sport? Right answer रहेगा ऑप्शन नंबर ए, वुमेन हॉकी या फिर हॉकी से संबंधित है। याद रखें ये आपका ऑप्शन में इस तरह से पूछ लेता है, इंदिरा गांधी गोल्ड कप किससे संबंधित है? Women hockey, women man hockey, women football या फिर मैन फुटबॉल। तो आपको क्या सही करके आना है, वुमेन यानी महिलाएं हॉकी से संबंधित है Indira Gandhi gold cup. Question number 6 है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? What is the term of Rajya Sabha members?
राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा छह वर्ष का कार्यकाल होता है राज्यसभा सदस्यों का। क्वेश्चन नंबर सात है, पेले किस खेल से संबंधित है? Pele is associated with which sport? Right answer क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी फुटबॉल से संबंधित है। याद रखना अमेज़न पर एक इन्हीं के नाम पर मूवी है ब्राजील पेले, ठीक है। पेले जो है ये एक मशहूर ब्राजील फुटबॉलर थे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आठ है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? Where is the headquarter of the World Bank? विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? राइट आंसर रहेगा option number B Washington DC में जो है विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, कौन सा स्थान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत से संबंधित है? क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा हुआ है, बोलता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है कहां से शुरू हुई थी? तो कहां से शुरू हुई थी? मेरठ से शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर दस है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to win the Nobel Prize? Important question है, राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी रविंद्रनाथ टैगोर को कौन से सन में, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कौन से सन में नोबेल प्राइज दिया गया था, जल्दी से बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सैन्य एकेडमी कहां पर स्थित है? Where is the Indian Military Academy located? I M A कहां पर स्थित है? चलिए आपको बताना है यहां से क्वेश्चन, I M A की स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन हाल ही के एग्जाम में पूछा जा चुका है, जल्दी से बताइए इंडियन मिलिट्री एकेडमी की स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहां पर स्थित है? देहरादून में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले चांद पर मनुष्यों को किस देश ने भेजा था? Which country sent a human on the moon for the first time? यानी पहली बार चांद पर भेजने वाले मनुष्य वाला देश कौन था? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी अमेरिका द्वारा भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर योजना किस नदी पर स्थित है? Sardar Sarovar project is located on which river? Right answer रहेगा ऑप्शन नंबर ए नर्मदा नदी पर स्थित है। सरदार सरोवर परियोजना जो है यह कहां पर स्थित है? आपकी गुजरात में स्थित है, जो कि नर्मदा नदी पर बनाई गई है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी में कुल कितने सदस्य थे? What was the total member number of member in the drafting committee on the constitution? तो इसमें आपके टोटल कितने सदस्य थे? छह सदस्य आपके वैसे थे और एक कौन था आपका? भीमराव अंबेडकर थे। तो टोटल कितने हो गए? टोटल आपके सात सदस्य हो गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, और याद रखें अगर आपसे डीपली क्वेश्चन यहां से पूछना होगा तो पूछेगा ड्राफ्टिंग कमेटी में इनमें से कौन सा सदस्य नहीं था। तो चलिए आपको बताना है, अन्य छह सदस्यों का नाम बताना है जो ड्राफ्टिंग कमेटी में भीमराव अंबेडकर के साथ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर शहर भारत की डैश राज्य में स्थित है। Jodhpur is located in dash state of India. Jodhpur जो है ये भारत के किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान में स्थित है। सेक्शन बी से आपका आता है जर्नल साइंस के 15 क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट रहेंगे जीडी, ट्रेडमैन और क्लर्क के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायरस के कारण होती है? Which one of the following diseases is caused by virus? तो वायरस से होने वाली बीमारी कौन सी है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, जुकाम, जो कि कॉमन कोल्ड आपका होता है, जो कि किसके लक्षण होते हैं? ये आपके कोरोना वायरस के लक्षण होते हैं। और बरसात शुरू हो चुकी है, बरसात में आपको जो है जुकाम के जो नॉर्मल केसेस होते हैं बढ़ते दिखाई देते हैं, साथ में मलेरिया के भी। याद रखें क्वेश्चन अब इंपोर्टेड हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्तचाप किस ग्रंथि द्वारा नियंत्रित होता है? Blood pressure is controlled by which gland? जो ब्लड प्रेशर होता है इसे कौन सी ग्रंथि होती है नियंत्रित करती है? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number A right answer रहेगा, एड्रेनल ग्रंथि द्वारा नियंत्रित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोग प्रतिरोध पेनिसिलिन कहां से प्राप्त की जाती है? रोग प्रतिरोध यानी जो एंटीबायोटिक होती है पेनिसिलिन, ये कहां से प्राप्त की जाती है? जल्दी से बताइए आंसर क्या रहेगा। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, फफूंदी द्वारा या फिर मॉल्ट्स द्वारा ये प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? मनुष्य के शरीर की सबसे लॉन्गेस्ट बोन आपको बतानी है कौन सी होती है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, फीमर जो होती है सबसे बड़ी हड्डी होती है। क्वेश्चन नंबर 20 है, ब्रोमीन एक है, ब्रोमीन जो है एक प्रकार का क्या है? नॉन मेटल है, मेटलॉइड है, प्लास्टिक है या फिर मेटल है। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रोमीन जो है एक प्रकार की अधातु है जो कि तरल अवस्था में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सांप किस प्राणी वर्ग में आते हैं? Snake belong to which animal class? और मैक्सिमम क्वेश्चन आपको जो ट्रेडमैन के करवाए थे वहां से ही देखने को मिल रहे हैं। तो सांप किस प्राणी के वर्ग में आता है? सपी सरीसर्प, ठीक है, सरीसर्प के वर्ग में आता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता डैश से मापी जाती है। यहां पर थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग है। भूकंप की तीव्रता डैश से मापी जाती है। Intensity of earthquake is measured on, तो किसके द्वारा मापी जाती है? रिक्टर स्केल द्वारा मापी जाती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। लार डैश के पाचन में मदद करती है। जो सलेवा होता है ये किसके हेल्प, ठीक है, किस डाइजेशन द्वारा, किस किसके डाइजेशन में हेल्प करता है? तो ये किसके डाइजेशन में हेल्प करता है? स्टार्च के पाचन में मदद करता है। तो सलेवा जो ये फिर लार जो होती है ये स्टार्च के पाचन में कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही तत्व के परमाणुओं में विभिन्न द्रव्य संख्याएं होती हैं। Atoms of the same element having different mass number are called it atomic same element, ठीक है, atomic of same element having different mass, ठीक है, डिफरेंट मास होता है तो उन्हें क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? आइसोटॉप्स कहा जाता है, यानी समस्थानी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच टू ओ टू का सूत्र है। एच टू ओ टू किसका सूत्र है? राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा option number B, hydro hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide का सूत्र होता है H two O two. Question number सताइस है, मिट्टी में पौधे उगाने के लिए डैश का होना जरूरी है। मिट्टी में अगर आपको पौधे उगाने होंगे तो क्या चीज आवश्यक है? उगाने की बात हो रही है, ठीक है, याद रखना यहां पर ग्रो की बात हो रही है, नहीं उगाने की बात हो रही है। किसकी आवश्यकता होती है? नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? Which of the following uses in thermometer? तो किसका प्रयोग किया जाता है? मरकरी यानी पारे का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। चलिए, अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और अभी आपको बता रहा हूं 50 के 50 क्वेश्चन मुझे कंफर्म है, जो मैं आंसर आपको बता रहा हूं वो करेक्ट है, ठीक है। तो कोई भी स्टूडेंट फालतू में मैसेज ना करे ये क्वेश्चन आपने गलत बताया नहीं गलत बताया, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन मैं कंफर्म करके आपको बता रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली की वायरिंग के लिए निम्न में से कौन सा तत्व उपयोगी है? Which of the following is most suitable for electric wiring? Electric wiring में किसका प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है? कॉपर तार का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है, क्योंकि कॉपर आपकी सस्ती होती है और ज्यादा लचीली भी आपकी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे हल्का डैश गैस कौन सी है? सबसे हल्की गैस कौन सी है?
लाइटेस्ट गैस आपकी पूछी है कौन सी होती है? हाइड्रोजन आपकी होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपके मैथ के क्वेश्चन से ही हो गए, ठीक है। मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूं, तो मैथ के क्वेश्चन आपको जो है ध्यान रखना है। मैं आपको जल्दी से करवाऊंगा तो आपको जो है थोड़ा कंफ्यूजन नहीं होना है और ध्यान से आपको सभी क्वेश्चन करने हैं। पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक वृत्त की परिधि कितनी है? अट्ठासी मीटर, तो त्रिज्या क्या होगी? The circumference of a circle is 88 metre, find the radius. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, परिधि का फॉर्मूला क्या होता है जल्दी से बताइए। परिधि का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये होता है ना पाई आर स्क्वायर या फिर टू पाई आर होता है, जल्दी से बताइए क्या होता है? टू पाई आर आपका होता है, ठीक है, टू पाई आर. और पाई आर स्क्वायर जो होता है किसका सूत्र होता है? इसके क्षेत्रफल का, वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है। अब परिधि अठासी आपकी दी हुई है, दो गुणा बाईस बटा सात आपका और आर रह गया, सात आपका यहाँ मल्टीप्लाई में चला गया, बाईस बटा दो, दो से कटा चौतालीस, चौतालीस से आपका बाईस कटा कितना आ गया, दो आ गया, सात दूने कितने हो गए, चौदह हो गए, तो आर कितना आ गया, आर आपका चौदह आ गया। चलिए आर चौदह है तो बताइए आपका इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो क्षेत्रफल क्वेश्चन नंबर इकतीस का आपको कमेंट बॉक्स में बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बटा छह प्लस दो बटा तीन प्लस चार बटा पांच, छह तीन पांच, एलसीएम कितना आएगा? एलसीएम सिंपल सा, एलसीएम तीस आएगा, क्योंकि छह के पहाड़े में तीस आते हैं, तीन के पहाड़े में तीस आते हैं, पांच के पहाड़े में तीस आते हैं और कॉमन चीज इनमें नहीं आती। तो तीस का पहाड़ा आ गया, ये पांच से कटेगा, पांच आ गया, ये कितने से कटेगा, ये आपका दस से कटेगा, ये बीस आ गया, ये आपका किससे कटेगा, छह कटेगा, छह दूनी चौबीस, ये चौबीस आ गया, चौबीस प्लस बीस प्लस पांच कितने होते हैं, ठीक है, उनतीस प्लस बीस कितने होते हैं, उनचास होते हैं, उनचास बटा तीस आपका सही आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान भरिए, एक तीन पांच सात ग्यारह तेरह, दो का गैप, दो का गैप, दो का गैप, दो का गैप, कितने, नौ, दो का गैप, दो का गैप, दो का गैप, या फिर कह भी सकते हैं ये सभी जो है आपकी भाज्य, माफ करें विषम संख्याएं। क्या संख्या है? विषम संख्या है, पर एक मेरे ख्याल से विषम संख्या में ऐड नहीं होती, बाकी कंफर्म कर लेना आप। तो राइट आंसर आपको बता दिए सी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, pick out of the supplementary angle of 95 degree, पचानवे डिग्री का अनुपूरक कोण कीजिए, तो 95 का अनुपूरक कोण कितना होगा? यहां से आपको जो संपूर्ण कोण होता है कितना होता है, 180 डिग्री का होता है। संपूर्ण कोण 180 डिग्री होता है तो माइनस कर दो 180 में एक एक सौ अस्सी में पचानवे कितने आए, पचासी आपके आ गए, ठीक है। तो अनुपूरक कोण क्या होगा, पचासी ही आपका अनुपूरण कोण होगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, formula of calculate area of a circle, तो बता चुका हूं, pi r square, two pi r square वृत्त का क्षेत्र, पाई आर स्क्वायर किसका क्षेत्र, वृत्त का क्षेत्रफल। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, a group of 84 man can complete work in 17 day, how many how many day that work can be completed by 199 man, यानी चौरासी व्यक्तियों का एक समूह है किसी कार्य को 17 दिन में करता है तो उसी कार्य को 119 व्यक्ति कितने दिन में पूरा करेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, किस तरह से होगा, तो सिंपल से क्वेश्चन को सिंपल तरीके से करते हैं। एम वन डी वन और बराबर है डी टू एम टू, तो आए क्या चौरासी मल्टीप्लाई सतारह उन्नीस आपका दिया हुआ, एक सौ उन्नीस यानी एम टू आपको दिया हुआ, दिन ज्ञात करने हैं सत्रह, ठीक है। अब याद रखना सत्रह और उन्नीस, सत्रह और उन्नीस आपके कट जाते हैं, सत्रह सते, सत्रह सते कितने होते हैं, एक सौ उन्नीस आपके होते हैं, सात के पहाड़े से कट जाता है, सात एकम सात, एक आंसर, सात दूने चौदह, बारह आ गए, तो डी टू कितना आ गया, डी टू आपका बारह आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जल्दी से देखते हैं, क्वेश्चन है तरतालीस प्रतिशत ऑफ दो सौ, दो हजार सात सौ पचास, अठतीस प्रतिशत ऑफ दो हजार नौ सौ नब्बे। इसे आप मान के, ठीक है, तीन हजार कर दो, इसे तीन हजार कर दो, फिर कॉमन निकालो, इस तरह से भी कर सकते हो, पर उससे अच्छा जो है, ठीक है, उससे अच्छा आप जो है इन्हें किस तरह से करो, करो तिरतालीस का कितना प्रतिशत, दो सौ पचास, ठीक है, इस तरह से निकालो, जीरो से जीरो काट दो, तिरतालीस को मल्टीप्लाई करो दो सौ पचहत्तर से, कितना होगा, ग्यारह हजार आठ सौ पच्चीस आएगा, भाग दस, ठीक है। सॉल्व मैंने करे होते हैं, ठीक है, क्वेश्चन जो भी करवाता हूं उन सभी को मैंने सॉल्व करा होता है, तो इसलिए मुझे याद होते हैं। कई बोलता था आपने रट्टा मारा होता है, तो रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्वेश्चन पढ़े होते हैं, करे होते हैं, तभी क्वेश्चन आपको करवाता हूँ, ठीक है, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। कैलकुलेशन आप खुद भी कर सकते हो, पहाड़े में आपको बताने नहीं वाला, ठीक है। पहले तीन से करो, पाँच से पंद्रह, फिर पाँच आएगा, फिर कैरी करो, ये कैरी करो, तो सीधा बता दो दिया ग्यारह हजार आठ सौ पच्चीस आएगा बटा दस आएगा। अब दशमलव आपका लग जाएगा तो कितना दस हट जाए, हट जाएगा, ठीक है। इस तरह आपका कितना आ गया। अब अठतीस प्रतिशत का निकालो, अठतीस प्रतिशत गुणा सौ बटा सौ गुणा दो हजार दो सौ नब्बे, जीरो से जीरो कटा, अठतीस को मल्टीप्लाई करो दो सौ निन्यानवे से, कितना आ जाएगा ग्यारह हजार तीन सौ बासठ आपका आ जाएगा, वो बटा दस आ जाएगा, बटा दस का हटाओगे तो कितना आ जाएगा पॉइंट दो आ जाएगा, तो ग्यारह सौ बयासी पॉइंट पाँच माइनस कर दो ग्यारह सौ छत्तीस पॉइंट दो में, ठीक है, ग्यारह सौ छत्तीस पॉइंट दो में यहाँ से कितना बचेगा, यहाँ से आपका तीन कैरी बचेगा, यहाँ आपका ग्यारह हो गया, ग्यारह से छः निकालोगे तो कितना आएगा, नहीं बारह से छः निकालोगे तो कितना आएगा, छः आएगा, यहाँ से पूरा कट गया। यहाँ आपके कितने बचे, ठीक है जल्दी से बताओ, यहाँ सात बचे हुए, सात में से तीन निकालोगे कितना होता है, चार होता है, तो छियालीस पॉइंट तीन आपका आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है The sum of two numbers is hundred and their difference is 150, find the number. दो संख्याओं का योग 300 है, अंतर 150 है, तो संख्या क्या होगी? सिंपल सा देखोगे तो आंसर आपके सामने है। अगर फॉर्मूले से करना चाहो तब भी कर सकते हो। किस तरह से, माना x प्लस वाई कितना है, योग कितना है 300 है, x माइनस वाई अंतर कितना है 150 है, y कट गया 2x हो गया, 2x की वैल्यू कितनी आ गई 150, यानी ये माइनस हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे 150, यानी x कितना आ जाएगा, x आपका 75 आ जाएगा, यानी एक वैल्यू तो हमारे पास आ गई, एक वैल्यू यानी एक संख्या आपकी 75 होगी। दूसरी संख्या किस तरह याद करेंगे, तो पहली इक्वेशन क्या थी x plus y equal to तीन सौ, किसी में पुट कर दो, किसी, ठीक है, किसी में पुट कर दो तो आपके आंसर आ जाएगा। तो इसमें x की वैल्यू पुट कर दो पचहत्तर plus y equal to तीन सौ, y equal to तीन सौ माइनस पचहत्तर, y कितना हो जाएगा, y आपका कितना हो जाएगा 225 आपका y हो जाएगा। तो पहली संख्या क्या मान सकते हैं, पहली संख्या आपकी 225 है, दूसरी संख्या 75 है। राइट आंसर आपके सामने है, जिस तरह से भी करो आप कर सकते हो। Find the HCF of अठारह, पैंतालीस और बहत्तर। अठारह, पैंतालीस, बहत्तर का महत्तम संवर्तक ज्ञात कीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, अठारह, पैंतालीस, बहत्तर निकालोगे तो कॉमन निकलेगा, नहीं निकालोगे तो नहीं निकलेगा। ध्यान से देखोगे तो आंसर आपके सामने है 9, क्योंकि 9 से काटोगे 9 दूने अठारह, नौ पचे पैंतालीस, नौ अठे बहत्तर। अब आगे कट रहा है, ठीक है, किसी से नहीं कट रहा, तो 9 आपका कॉमन है जो कि एचसीएफ आपका आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह बटा उन्नीस, माफ के तेरह बटा इक्यानवे, तेरह बटा इक्यानवे को जो है आपको व्युत्क्रम यानी फाइंड दी रेसिप्रोकल ऑफ तेरह बटा इक्यानवे किस तरह से होगा। रेसिप्रोकल मतलब होता है उल्टा करना। तेरह बटा उन्नीस को उल्टा करो, उन्नीस बटा माफ करें इक्यानवे बटा तेरह, और तेरह से कितने से कटता है, तेरह से कट जाता है इक्यानवे, यानी इक्यानवे कट गया कितने से, सात से, तो आंसर क्या आएगा, सात आपके पास सही आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक वृत्ताकार बेलन की ऊंचाई 15 सेंटीमीटर और उसके आधार की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है तो उसका आयतन क्या होगा। Find the volume of circle cylinder whose height is 15 centimetre and radius of the base in 7 centimetre. Volume आपको ज्ञात करना है, यानी आयतन ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आपको बताएं इस तरह से आपका ये होता है जिसमें आर आपकी त्रिज्या होती है, एच आपकी लंबाई होती है, और आयतन का सूत्र क्या होता है, आयतन का सूत्र होता है pi r square h, r भी दिया हुआ है एच भी दिया हुआ है, यानी बाईस बटा सात, आर कितना है सात गुणा सात और पंद्रह आपका ये है, सात से काटो सात, पंद्रह को मल्टीप्लाई करो सात से, ठीक है, पंद्रह सते, पंद्रह सते कितने होते हैं, पंद्रह सते होते हैं एक सौ पाँच, ठीक है, एक सौ पाँच होते हैं, पाँच सते पैंतीस, तीन कैरी सात, सात दूने सात तीन कितने हो गए, दस हो गए, ठीक है, यानी बाईस गुणा एक सौ पाँच, ठीक है, बाईस गुणा एक सौ पाँच करोगे तो कैलकुलेशन आप कर सकते हो, ठीक है, आंसर बताने की जरूरत नहीं है, आंसर आपके सामने है, ठीक है, कैलकुलेशन आप कर सकते हो, बाईस बटा एक सौ पाँच करोगे तो आंसर आपके सामने आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी सिंपल था, बोलता फाइंड आउट द अमाउंट, ठीक है, अमाउंट की बात हो रही है यानी मिश्र धन की बात हो रही है, तेरह हजार of one year at two percent annual rate of simple interest, यानी तेरह हजार रुपये पर दो प्रतिशत वार्षिक दर से एक वर्ष की साधारण ब्याज कितना होगा। तेरह हजार दो साल, माफ करें दो प्रतिशत एक साल के लिए बटा सौ, दो से दो कटा तेरह दूने छब्बीस, एक जीरो कैरी, ये क्या आ गया हमारे पास, सिंपल इंटरेस्ट आ गया। और अमाउंट इसका होता है पी मल्टीप्लाई एस आई, यानी तेरह हजार प्लस दो सौ साठ कितना हो जाएगा, तेरह दो सौ साठ आपका हो जाएगा, तेरह और दो सौ साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक फुट में डैश इंच होते हैं, तो एक फुट में कितने इंच होते हैं, ठीक है, जल्दी से बताओ एक फुट में कितने इंच होते हैं। आर्मी की भर्ती लगा रहे हो, ठीक है, एक एक इंच का, ठीक है, एक एक इंच का हिसाब देना पड़ता है, ठीक है, वहां पर तो कितने होते हैं, बारह इंच आपके होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है find the square root of one, माफ करिए पॉइंट जीरो जीरो वन, माफ, माफ कीजिए एट फोर वन, तो इसका सिंपल सा है पॉइंट जीरो नाइन, आठ सौ इकतालीस जो होता है उनतीस का स्क्वायर होता है, और एक दो तीन चार पाँच छः, छः जीरो का रूट करोगे तीन जीरो कट जाएगी, तीन जीरो से आपकी दो जीरो आपकी उन्नीस में उन्नीस में कन्वर्ट हो जाएंगी, एक जीरो आ जाएगी, उसके बाद पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, समिता 25 टोकरी 35 दिन में बनाती है और 119 टोकरियां बुनने में उसे कितना दिन लगेंगे। समिता जो है पच्चीस पच्चीस टोकरियों को 35 दिन में बनाती है तो उसे 119 टोकरियां बुनने के लिए कितना समय लगेगा। यहां से आपका थोड़ा सा हो सकता है कंफ्यूजन हो, इसके लिए आपको सिंपल सा कर लेना, कुछ कंफ्यूजन नहीं करना। 25 टोकरियां 35 दिन में, एक टोकरी कितने दिन में, 35 बटा कितने, 35 बटा कितने जल्दी था, 35 बटा 25, ये काट जाएगा आपका, तो 5 7, 5 और 7 को सॉल्व करोगे तो 1.4 समथिंग आएगा, यानी एक टोकरी जो है कितने दिन में, 1.4 दिन में बन रही है। 119 यहां से ही कर ले टोकरियां, ठीक है, टोकरियां बुनने के लिए एक सौ कितने दिन लगेंगे? 110 मल्टीप्लाई 1.4, 110 14 करोगे तो सॉल्व आपका निकल जाएगा 0 4 और 4, फिर आपका 0, माफ कीजिए, फिर आपका आएगा 0 1 और 1, यहाँ आपका आ जाएगा 0 1 4, ये आपका 5 और ये 1, और पॉइंट हटा दोगे तो 0 चला जाएगा, एक सौ चौरानवे जो है आपका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब सिंपल सॉल्व करके नहीं बताता तो सीधा आप बोलते रट्टा मारा हुआ, ठीक है, एक सौ चौरानवे आपका आएगा। Next question session number session, ठीक है, यहाँ देख सही कर लें, सेशन नंबर डी है जो कि रीजनिंग का है, यहाँ फिर से थोड़ा सा गलत हो गया। रीजनिंग के 5 क्वेश्चन आपके होंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए। 49 विद्यार्थियों की एक कक्षा में करीम ऊपर से 16वें स्थान पर, तो अंतिम में कितने स्थान पर होगा, ठीक है, अंतिम से बताना है कौन से स्थान पर होगा। यहां से शुरू करा, पहला बंदा यहां पर है, माफ कीजिए, आपका पहला बंदा जो यहां पर है करीम जो है यहां पर 16 नंबर पर है, ठीक है, यहां करीम की शक्ल बना देता हूं थोड़ी सी। और टोटल कितने हैं? टोटल आपके 49 विद्यार्थी हैं। तो यहां से 15 और यहां तक 17, याद रखें 1 से लेकर 15, 1 से लेकर 15 और 16 बीच में उसका नंबर है। फिर 17 से शुरू करते हैं, 17 और 49, ठीक है, हमें तो पता 1 से लेकर 15 तक इसके बीच में है, ठीक है, उसके आगे जो है कितने बंदे हैं, 15 बंदे हैं। अब उसके पीछे कितने होंगे, 17 से शुरू करो, 17 से 49 तक करोगे तो कितने होते हैं, 33 बंदे उसके पीछे हैं, 33 बंदे उसके पीछे हैं, तो उसका नंबर कौन सा आएगा, यानी 17 तक 33 बंदे हो रहे हैं तो उसका नंबर नीचे पीछे से कौन सा आएगा, 34 नंबर उसका आएगा। सिंपल तरीका है, निकल गया, अब क्या चाहिए आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो तो बोलता है from the given option fill the missing number in the sequence, दिए गए विकल्पों में से अधिक स्थान, माफ करें, विलुप्त स्थान पर पूर्ति करें। एक नौ पच्चीस उनचास डैश एक सौ इक्कीस, एक का स्क्वायर तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना नौ, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, सात का स्क्वायर उनचास, फिर कितना आएगा आठ का कि नौ का, नौ का स्क्वायर कितना इक्यासी, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, क्या आएगा इक्यासी आपका आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है find out wrong term in this series, दिए गए श्रेणी में गलत शब्द क्या होगा। एक तीन पाँच आठ ग्यारह सत्रह तेईस, तो तीन पाँच ग्यारह सत्रह तेईस, विषम संख्या, विषम संख्या ग्यारह विषम संख्या है, अब माफ करें अभाज्य संख्या तीन अभाज्य संख्या, आठ अभाज्य संख्या, सात अभाज्य संख्या, ग्यारह अभाज्य संख्या, सतारह अभाज्य संख्या, तेईस अभाज्य संख्या। अब अभाज्य संख्या जो होती है या तो खुद से मल्टीप्लाई होंगी यानी कटेंगी या फिर एक से कटेंगी। आठ तो आपकी चार से भी कट रही है, दो से भी कट रही है, एक से भी कट रही है और आठ से भी कट रही है, ठीक है। तो आठ जो होती है आपकी इवन नंबर है, ना कि अभाज्य संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Arun said this girl is the wife of the grandson of my mother, यानी बोलता है यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है। ये रहा अरुण, ये उसकी माँ है, ठीक है, ये उसकी क्या है, माँ है। बोलता यह लड़की, यह लड़की मान लेते हैं ये लड़की है, ठीक है, ये लड़की है मेरी माँ के पोते, ये लड़की है माँ के पोते, यानी अरुण की माँ का पोता, ये बीच में आ गया तो अरुण का क्या लगा, अरुण का ये बेटा लगा और अरुण की माँ का क्या लगा, पोता लगा। अरुण की पत्नी, अरुण की क्या लगी, तो बोलता है how is Arun related to the girl. Related बताना यानी रिलेशन आपको बता रहा है अरुण से क्या है, किसका है, ससुर का रिलेशन है, यानी ससुर लगा साला। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, जल्दी से हम इसे सॉल्व करने का भी देखते हैं। एक व्यक्ति पूर्व की ओर दो किलोमीटर दूरी चलता है और फिर वह दक्षिण की ओर घूम जाता है और पाँच किलोमीटर दूरी चलता है, फिर वह पश्चिम की ओर घूम जाता है और दो किलोमीटर दूरी चलता है, उसके बाद वो उत्तर की ओर घूम जाता है, नौ किलोमीटर चलता है, वह अपनी प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर स्थित है। पढ़ लिया क्वेश्चन कीरे, तो यहां पर आपकी उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम, यहां से उसने शुरू करा, बोलता है दो किलोमीटर चलता है, कहां पर, पूर्व की ओर, तो ये चला दो किलोमीटर पूर्व की ओर, पूर्व की ओर चलने बाद फिर वह दक्षिण की ओर यानी नीचे की ओर कितना चला, पांच किलोमीटर चला, तो ये कितना हो गया, ये पांच किलोमीटर उसका हो गया। कहां पर, दक्षिण में, माफ करें दक्षिण की जो ओर है पांच किलोमीटर चलता है। फिर वह पश्चिम की ओर घूम जाता है और दो किलोमीटर चलता है। पश्चिम कहां पर है, पश्चिम आपकी यहां पर है, कहां चल रहा है, दो किलोमीटर चलता है, दो किलोमीटर चल लिया। फिर बोलता है दो किलोमीटर चलता है, इसके बाद वो उत्तर की ओर, उत्तर कहाँ है, ऊपर की ओर है, ऊपर की ओर नौ किलोमीटर चलता है। नौ किलोमीटर, पांच किलोमीटर ये हो गया, पांच किलोमीटर के बाद कितना चलेगा, चार किलोमीटर और चलेगा, तो ये चार किलोमीटर है, ये टोटल आपकी नौ किलोमीटर हो गई। तो बोलता है अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, प्रारंभिक बिंदु ये है, ठीक है, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूं।
प्रारंभिक बिंदु ये है, ये आपकी पाँच किलोमीटर है और टोटल नौ किलोमीटर है। पाँच में से नौ निकालो, चार पहले ही बता चुका हूँ, ये चार किलोमीटर आगे जाएगी तो कितना होगा, चार किलोमीटर दूरी पर है, ठीक है। वो अब कहाँ पर है, चार किलोमीटर की दूरी पर है। अब जल्दी से बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको मैंने ये सभी क्वेश्चन करवाए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। पचास में से आपके कितने सही हुए ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। वीडियो आपको कैसी लगी लाइक और शेयर करके बताना है और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना है। मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।